आज 14 अक्टूबर है। 14 अक्टूबर भारत के लिए, पूरे इस देश की मानव, पूरी दुनिया की मानवता के लिए, भारत के तमाम बहुजनों के लिए खासकर विशेष दिन है और उनके लिए तो खास है जो BABA SAHEB के विचारों को मानते हैं, इस देश के संविधान को मानते हैं, क्योंकि 1956 में आज ही के दिन BABA SAHEB ने DHAMM की दीक्षा ली थी। DHAMM मतलब एक ऐसी विचारधारा जिसमें न ऊंच नीच हो, न गैर बराबरी हो, सब मानव मानव एक समान हो। मेरे साथ KP CHAUDHARY हैं जो एस सी एस टी जो कर्मचारी, सरकारी कर्मचारी इस संगठन का यूनियन है, उसके सबसे बड़े धरा के प्रधान महासचिव हैं और लगातार जो BABA SAHEB ने सपना देखा था बुद्ध में भारत का, उसके प्रचार प्रसार में भी लगे रहते हैं और तमाम जो S C S T O B C minority के सरकारी कर्मचारी हैं, अधिकारी हैं और ऐसे जो लोग हैं, उसको उनकी कोशिश होती है कि उनको एक प्लेटफॉर्म पे लाया जाए और भारत को मजबूत करने में उनकी कितनी भागीदारी हो सकती है, ज़्यादा से ज़्यादा भागीदारी हो सकती है, उसको सुनिश्चित किया जाए। इसी कड़ी में उन्होंने दो फैसले किए हैं। एक फैसला हुआ है कि एक AMBEDKAR भवन का निर्माण होगा दिल्ली एनसीआर में, जहां तमाम वैसे काम जो BABA SAHEB सोचा करते थे, चाहे वो लाइब्रेरी हो, चाहे वो मीटिंग्स हो, चाहे बहुजन आंदोलन की बात हो, चाहे सामाजिक आंदोलन की बात हो, ताकि राष्ट्र मजबूत हो, उस प्रक्रिया को मजबूत करने के लिए वो एक बड़ा अनाउंसमेंट भी करने जा रहे हैं। पहले तो सर DHAMM दिवस की आज बधाई, और क्या संदेश देंगे उन तमाम भारतवासियों को जिस जो पूरी दुनिया बुद्ध की वजह से जाना जाता है। हम सब कहते हैं जब बाहर जाते हैं कि हम बुद्ध की धरती से आए हैं। कहीं ना कहीं DHAMM BABA SAHEB ने जो सपना देखा था वो सफ़र कहाँ तक पहुँचा है?
देखिए, मैं सबसे पहले आज इस DHAMM दिवस के शुभ अवसर पर पूरे देशवासियों को और पूरे विश्व के बौद्ध धर्म के अनुयायियों को आज मैं बधाई देना चाहूँगा। और आज का दिन हमारे समाज के लिए, हमारे भारत के लिए इसलिए विशेष दिन है कि आज बाबा साहब डॉक्टर भीमराव AMBEDKAR जी ने करीब पाँच लाख लोगों के साथ दीक्षा भूमि NAGPUR में बौद्ध धर्म स्वीकार किया था। जैसा भी आपने कहा कि जब हमारे प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति भारत से बाहर जाते हैं तो उनका एक ही कहना होता है कि हम <clears throat> Buddha की धरती से आए हैं। तो इसका मतलब भारत एक बौद्धमय देश है और बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार जितना होना चाहिए था उतना नहीं हो पाया, क्योंकि उसका एक मुख्य कारण मैं इसे देखता हूं कि 14 अक्टूबर 1956 और 6 दिसंबर 1956 जो बाबा साहब AMBEDKAR का जो देहावसान हुआ, जो उनका डेथ हुआ, तो बाबा साहब AMBEDKAR को कोई बहुत ज़्यादा समय नहीं मिला। 14 अक्टूबर को 5 लाख लोगों के साथ जब उन्होंने 1956 में बौद्ध धर्म स्वीकार किया तो नवंबर और दिसंबर यानी दो महीने का समय भी उनके पास में नहीं था। और अगर उनको समय और मिलता तो आज पूरा का पूरा भारत बौद्ध में होता। और जिस तरीके से बुद्धिस्ट कंट्रीज का विकास हुआ है, आज भारत का विकास भी उसी दिशा में मैं मानता हूँ कि निश्चित रूप से हम लोग काफ़ी आगे पहुँच गए होते। तो मैं आज भारतवासियों को ये संदेश देना चाहता हूँ कि ये भारत बौद्ध की धरती है, भारत एक बौद्ध में देश है और हम चाहते हैं कि सभी लोग भारतवासी जो दुनिया का सबसे करुणा फैलाने वाला धर्म है, करुणा का संदेश देने वाला धर्म है, यानी कि मैं बौद्ध धर्म की बात कर रहा हूँ, हम सब लोगों को BABA SAHEB के अधूरे मिशन को पूरा करना है और एक दिन इस भारत को बौद्ध में बनाने का जो हमें सब संकल्प हमारा है उसको हमको पूरा करना है। तो अगर हम ऐसा करेंगे तो हमारी BABA SAHEB AMBEDKAR के लिए ये सच्ची श्रद्धांजलि होगी। लेकिन आज हमने, जैसा कि आपने बताया कि आज 14 अक्टूबर के दिन हमने ये फैसला किया है कि हमने दिल्ली एनसीआर यानी कि कौशाम्बी जो हमारा दिल्ली से लगा हुआ एरिया है, जो आनंद विहार आईएसबीटी जो टर्मिनल है उसके बिल्कुल बराबर में है, 100 मीटर की 50 मीटर की दूरी पर है, वहाँ हम लोगों ने एक 500 मीटर का एक प्लॉट परचेज करना है। दिसंबर 2020 तक ये प्लॉट की परचेजिंग होगी और उसके बाद में इसमें एक AMBEDKAR भवन यानी वालिक हाउस हम लोग बनाने का एक फैसला हमने किया है। आज 14 अक्टूबर 2021 को हमारा ये प्रयास होगा कि हर कीमत पर इस वालिक हाउस ऑब्लिक AMBEDKAR भवन का उद्घाटन करके ये देश के बहुजनों को समर्पित कर दिया जाए। इसमें जो व्यवस्थाएं दी जा रही हैं, ग्राउंड फ्लोर पर इसमें हम लोग कॉन्फ्रेंस हॉल का निर्माण कर रहे हैं। 500 मीटर में एक कॉन्फ्रेंस हॉल होगा जिसमें 250-300 लोग बैठ के अपने समाज की बात कर सकते हैं। पहला जो तल होगा उस पर हम लोग इसमें एक एडमिनिस्ट्रेटिव ब्लॉक प्रशासनिक कक्ष बनाएंगे जहां से पूरे बहुजन समाज की गतिविधियों को संचालित किया जाएगा और उसके ऊपर वाला जो फ्लोर होगा उस पर देश विदेश से आने वाले लोगों के लिए हम एक वीआईपी तर्ज पर एक गेस्ट हाउस का हम निर्माण करेंगे और उससे ऊपर टॉप फ्लोर पर हम लोग बच्चों के रहने के लिए एक हॉस्टल का हम स्थापना करने जा रहे हैं। तो ये हमारा आज का संकल्प है BABA SAHEB AMBEDKAR के ये जो आज आप 14 अक्टूबर को, आप 14 अक्टूबर का जो एक DHAMM दिवस के शुभ अवसर पर ये हम BABA SAHEB AMBEDKAR को डेडिकेट कर रहे हैं और हम लोगों ने आज ये तय किया है और हमारे सभी लोगों ने, पूरे देश के लोगों ने फैसला किया है और बहुत जल्द, जैसा मैंने कहा, मैं रिपीट करना चाहूँगा, इसके लिए हमारे साथियों ने अपने वेतन से दस-दस हज़ार रुपया प्रत्येक साथी ने स्वेच्छा से और कई लोगों ने तो स्वेच्छा से इसमें और ज़्यादा कंट्रीब्यूट करने का भी मतलब यह है कि फैसला लिया है।
शुभ दिन है हम लोग के लिए, धम।
तो मुझे पूरा विश्वास है। ये मैं बताना चाहता हूँ कि ये जो गेस्ट हाउस होगा ये भी जिस तरीके से कनॉट प्लेस का मुख्यालय दिल्ली के अंदर हमने बनाया, सभी लोगों के लिए दो कॉन्फ्रेंस हमने बनाए, एक 100 लोगों के बैठने का, एक 150 लोगों के बैठने का जो कॉन्फ्रेंस हॉल एयर कंडीशन हमने बनाया। इतिहास गवाह है, पूरे देश के लोग साक्षी हैं कि ये फ्री ऑफ कॉस्ट समाज के हर व्यक्ति के लिए उपलब्ध होता है। कोई भी आदमी समाज का आता है, अपनी बैठक कर सकता है।
और ये जो AMBEDKAR भवन ऑब्लिक वालिक हाउस जिसकी हम अभी बात कर रहे हैं, जिसका हमने अभी निर्णय लिया है, इसमें जो लोग देश विदेश से आएंगे उनके लिए रहने के लिए 5 स्टार होटल की तर्ज पर हम इसको डेवलप करने की कोशिश करेंगे। उन लोगों के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट रहने की व्यवस्था होगी। बच्चों के रहने के लिए जो हॉस्टल होगा वो भी उच्च सुविधाओं से युक्त होगा और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। जो कॉन्फ्रेंस हॉल होगा वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट समाज के हर व्यक्ति को, समाज के हर संगठन को हम उपलब्ध कराने का काम करेंगे।
चौधरी साहब, एक सवाल है कि ये जो DHAMM दिवस के रूप में जो आप अनाउंसमेंट कर रहे हैं, तो समाज से क्या अपील कर रहे हैं? जो लोग आपको national dastak देख रहे हैं, जो आपको जानते हैं, अगर वो सो कंट्रीब्यूशन करना चाहें तो वो कैसे आपसे संपर्क कर सकते हैं, कैसे कंट्रीब्यूट करें?
देखिए, इसके लिए तो ऐसा है कि समाज के हर व्यक्ति का जो भी मन से स्वेच्छा से दान देना चाहता है, तो इसके लिए अभी जो प्रक्रिया है, बैंक अकाउंट पूरे देश के लिए, पूरे विश्व के लिए ओपन किया जाएगा।
जी।
बैंक अकाउंट वालिक हाउस के नाम से होगा। वालिक हाउस के नाम का जो बैंक अकाउंट स्टेट बैंक के अंदर ओपन किया जा रहा है, उसकी जानकारी सभी लोगों को भेजी जा रही है, क्योंकि अब तो ऑनलाइन का ज़माना है। जो लोग स्वेच्छा से अगर दान देने की इच्छा रखते हैं तो उनको हम लोग आ, ये है कि कहेंगे कि वो अपनी स्वेच्छा से जो दान देना चाहें इस पावन कार्य के लिए वो कर सकते हैं, लेकिन किसी पर कोई दबाव नहीं है, किसी से कोई मांग नहीं है, क्योंकि हम लोगों ने, जैसा मैंने कहा कि कनॉट प्लेस के अंदर जो इंटरनेशनल स्तर का, अंतर्राष्ट्रीय स्तर का ये मुख्यालय हमने बनाया, तो प्योरली इसमें लोगों ने दान दिया, दिल खोल कर दान दिया। किसी ने एसी दान दिया, किसी ने टीवी दान दिया, किसी ने सोफा दान दिया, किसी ने कंप्यूटर दान दिया। मतलब पूरा का पूरा ऑफिस जिसमें करोड़ों रुपए के एसेट्स आज कनॉट प्लेस के कार्यालय में है, समाज के लोगों ने दिल से दान दिया और उसका लाभ समाज के हर व्यक्ति को मिल रहा है। इसी तरीके से जो वालिक हाउस और वालिक AMBEDKAR भवन, जो कि फिर मैं रिपीट करूंगा, ये जो कौशाम्बी हमारा है, आनंद विहार I S B T जो दिल्ली में है, उसके साथ ही लगा हुआ 100 मीटर पे जगह है, वी वी I P area है, बहुत खुला एरिया है। और यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि बहुजनों की संख्या बहुत अच्छी है। इसको निर्णय लेने के पीछे हमारा एक सोच ये रहा है कि पूरा का पूरा कौशाम्बी, पूरा का पूरा नोएडा, पूरा का पूरा वसुंधरा, पूरा गाजियाबाद, पूरा आपका शाहदरा, ये जो क्षेत्र है ये बहुजनों से भरा हुआ क्षेत्र है। तो मुख्यालय बनाने के लिए ये तय किया गया कि जहां बहुजनों की संख्या बहुतायत में है वहीं पर ये कार्यालय अगर रहता है तो इसमें मुझे लगता है कि इसका
कब तक प्रोजेक्ट है आप उद्घाटन हो जाएगी बिल्डिंग?
दिसंबर 2020 तक इसका रजिस्ट्री, इसका प्लॉट का रजिस्ट्री करा दिया जाएगा। हर कॉस्ट में, हर कीमत पर, हर परिस्थिति में मैं समाज के लोगों को बताना चाहता हूं कि 31 दिसंबर 2020 तक इस 500 मीटर के प्लॉट की रजिस्ट्री करा दी जाएगी और इसके बाद 14 अप्रैल 2021 को हर हालत में इसका उद्घाटन करके ये समाज को समर्पित कर दिया जाएगा।
सर, एक एक सवाल तमाम लोग मुझसे पूछते हैं कि चूँकि आप सबसे बड़े कर्मचारी आपके संगठन में हैं, S C S T association जो है आपका, उसमें सरकारी कर्मचारी, अधिकारी हैं, रेलवे के हैं, बैंक के हैं, एल आई सी के हैं। लोग पूछते हैं कि क्या मैं DHAMM DHAMM ग्रहण कर लूँगा, DHAMM की दीक्षा ले लूँगा तो क्या मुझे रिजर्वेशन नहीं मिला? ये एक बड़ा कन्फ्यूजन लगातार प्रचार प्रसार किया गया है।
देखिए, मैं यहाँ पे स्पष्ट करना चाहता हूँ कि भारत के संविधान में जो प्रदत्त प्रावधान है उसमें बहुत सारे प्रावधानों की हमको जानकारी न होने की वजह से बहुत ज़्यादा एक वैक्यूम रहता है, बहुत सारी चीज़ें हमको लोगों को स्पष्ट नहीं हो पाती हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो हिंदू धर्म के मानने वाले लोग हैं उनको रिजर्वेशन का लाभ हमेशा मिलता है। हिंदू धर्म छोड़कर जो लोग सिख धर्म स्वीकार कर लेते हैं उनको भी रिजर्वेशन का लाभ हमेशा मिलता है, और हिंदू धर्म छोड़ करके जो लोग बौद्ध धर्म स्वीकार करते हैं उनको भी इस रिजर्वेशन का लाभ मिलता है। तो मैं स्पष्ट करना चाहता हूं संवैधानिक प्रावधानों को। मैं KP CHAUDHARY, राष्ट्रीय प्रधान महासचिव अनुसूचित जाति जनजाति संगठनों का अखिल भारतीय महासंघ होने के नाते मैं आपको स्पष्ट करना चाहता हूं कि इसमें समाज का कोई भी व्यक्ति कंफ्यूज ना हो। आपको ये स्पष्ट होना चाहिए कि अगर आप हिंदू धर्म को त्याग करके सिख धर्म स्वीकार करते हैं तो आप रिजर्वेशन के प्रावधानों के पात्र हैं, आपको सारे रिजर्वेशन के लाभ मिलेंगे। मैं फिर कहना चाहता हूं कि बौद्ध धर्म को अगर आप स्वीकार करते हैं तो रिजर्वेशन के सारे प्रावधान आपको मिलेंगे, इसमें कहीं किसी प्रकार का डाउट आपको नहीं होना चाहिए। और अगर आपको कोई आदमी बहकाता है तो आपको जो मैं ये आप नेशनल टीवी के सामने आपको ये अपना वक्तव्य दे रहा हूं, इस वक्तव्य को आधार मान करके आप उसको बोल सकते हैं कि साहब हमारे जो मूवमेंट के लोग हैं, जो आंदोलन के लोग हैं, जिन्होंने अपना पूरा जीवन आंदोलन के लिए समर्पित किया है, उन लोगों का तो ऐसा कहना है कि संवैधानिक प्रावधान बौद्ध धर्म के लिए और सिख धर्म के लिए और हिंदू धर्म के लिए रिजर्वेशन की सभी जो सुविधाएं हैं उनको प्रोवाइड करते हैं। तो इसलिए किसी प्रकार का समाज के लोग कंफ्यूजन ना रखें। अगर आप बौद्ध धर्म स्वीकार करते हैं, सिख धर्म स्वीकार करते हैं तो आपको किसी भी प्रकार का आरक्षण के मसले पर नुकसान नहीं होगा, क्योंकि संविधान में संशोधन करके भारत की सरकार ने बौद्ध धर्म स्वीकार करने पर यानी न्यू बुद्धिस्ट के लिए और सिखों के लिए प्रावधान ऑलरेडी संविधान में कर दिया है।
तो ये KP CHAUDHARY साहब थे। आज 14 अक्टूबर है और DHAMM दिवस पर इन्होंने ऐलान किया है कि BABA SAHEB AMBEDKAR के नाम पर बहुजनों के लिए एक दिल्ली एनसीआर में एक इमारत खड़ी होगी, जिसमें जो पे बैक टू सोसाइटी है वो होगा, छात्रावास होंगे, कॉन्फ्रेंस हॉल होगा, विदेशी और देसी जो बाहर से मेहमान आएंगे मूवमेंट के लिए उनके रहने का होगा। दरअसल BAHUJAN समाज या संसाधन विहीन समाज के तौर पे जाना जाता है। उसको जो फूले कहते थे कि विद्या बिन गति गई, गति बिन मति गई और मति बिन व्यापार गया।
तो S C S T welfare association का लग, की लगातार कोशिश है कि बहुजन समाज को लॉजिस्टिक सपोर्ट, संसाधन मुहैया कराई जाए। National Dastak को भी लगातार इनके एसोसिएशन से लगातार मदद मिलती है और उस वजह से हम दफ्तर भी चला पा रहे हैं। तो नया इमारत खड़ी होगी कौशाम्बी में, उसके लिए अगर आप लोग भी कंट्रीब्यूशन करना चाहते हैं तो KP CHAUDHARY को आप सब लोग पर्सनली भी जानते हैं, निजी तौर पर भी जानते हैं, आप उनसे सीधे संपर्क भी कर सकते हैं। कैमरामैन तारा दत्त के साथ SHAMBHU KUMAR SINGH, national Dastak, Delhi.
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।